Hey guys, welcome to ideal techguru. मेरा नाम विवेक है। तो गाइस आज के इस वीडियो में देखेंगे कि फिल्मोरा में जो है हम किसी भी वीडियो को ब्लर कैसे कर सकते हैं। तो गाइस चलिए सबसे पहले हम कंप्यूटर सिस्टम में सबसे पहले अपना जो फिल्मोरा है यहाँ पे इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो जब तक ये ओपन हो रहा है तब तक आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही नीचे का जो बेल आइकन दिख रहा है उनको भी प्रेस कीजिएगा ताकि मैं फर्दर कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन जाए और आप अपडेटेड रहे। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं जिनका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और Comment करना ना भूलिएगा कि आपको वीडियो कितना अच्छा लगा, कैसा लगा, सारा ज़रूर Comment करके बताइएगा। तो चलिए यहाँ पे फिल्मोरा जो है हमने ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि मेरा यहाँ पे फिल्मोरा जो है ओपन हो गया। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एक न्यू प्रोजेक्ट ले लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे प्रोजेक्ट तो है मेरे पास, बट मैं यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट ले लेता हूँ। और यहाँ से इसको थोड़ा सा ओके पूरा फुल स्क्रीन कर लिया। तो सबसे पहले एक मैं वीडियो यहाँ पे ड्रॉप कर लूँगा, कोई भी वीडियो हमको जिस पे हम क्या करना चाहते हैं, ब्लर करना चाहते हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि वीडियो आ गया। तो चलिए हम अपना कोई एक वीडियो सबसे पहले हम यहाँ पे चूज कर लेते हैं। ओके, सपोज that ये वीडियो मैंने यहाँ पे चूज कर लिया। ओके, तो यहाँ पे ये फाइल जो है इंसर्ट हो रहा है। उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे सिंपली लेके आ जाना है और यहाँ से ये वीडियो आ गया, जैसे कि आप लोग जानते हैं। तो ये मेरा वीडियो, अब इस पे हम अपने फेस पे सपोज that क्या करना चाहते हैं, ब्लर करना चाहते हैं। तो चलिए अब जो है हमारा यहाँ से मेन प्रोसेस होने वाला है। यहाँ तक तो आप कर ही सकते हैं। ओके, then हम आएंगे क्या इफेक्ट का ऑप्शन यहाँ पे आप देख सकते हैं, बस हम जूम करके आपको दिखा दे रहे हैं। तो इस इफेक्ट पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आ जाना है यूटिलिटी में। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके साइड में देखिए यूटिलिटी ऑप्शन है, इस पे आ जाना है। जैसे यूटिलिटी पे आएंगे तो एक पहला नंबर का आपको ऑप्शन मिलेगा मोज़ेक का, तो इस पे आप क्लिक करके यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं, या आपको थोड़ा सा इसको हम नीचे कर लिए, या तो आप डायरेक्टली इसे यहाँ से माउस के साथ क्लिक करके यहाँ पे छोड़ सकते हैं। ओके, अगर ये तो हो गया कि आप जहाँ ब्लर करना चाहते हैं उस हिसाब से, तो अब इसको यहाँ पे हो गया। ओके, हम सपोज that यहाँ पे एक बार हम क्लिक कर दे तो ये हो गया, ये यहाँ पे बीच में सेट। अब इसको हमको आगे पीछे करना है तो हम इस पर दो बार डबल क्लिक करेंगे लेफ्ट वाले से तो ये आ जाएगा। इसको हम अपने हिसाब से अरेंज करेंगे, हम कितने दूर में इसको हम ब्लर रखना चाहते हैं। सपोज that हम इतना ब्लर रखना चाहते हैं इसको। ओके, तो इतना हम सपोज that ये तो फुल वीडियो हो गया, थोड़ा सा और कम। ओके, हम फेस पे ऐसे ब्लर रखना चाहते हैं तो ये हो गया हमारा। ओके, और इसको हम पाथ दे देंगे कि कहाँ तक हम ब्लर रखना चाहते हैं, ये इस वीडियो में कितना डायरेक्शन तक, आप डायरेक्शन दे दीजिए कहाँ तक इसको ब्लर रखना चाहते हैं। चाहे तो आप एंड तक भी रख सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। ओके, तो हम यहाँ पे अब चला के दिखा देते हैं आपको। थोड़ा सा वीडियो हम कम कर लेते हैं यहाँ से इसको, और यहाँ से हम चला के आपको दिखा देते हैं। तो देखिए, ओके, यहाँ पे हम इसको म्यूट कर देते हैं, वॉइस पूरा कम। तो आप देख सकते हैं ये जो था पहले यहाँ पे ब्लर होता था, यहाँ पे आप इसको देखिए और यहाँ पे ये जो है अनब्लर हो गया। तो इस तरह से आप जो है ब्लर या अनब्लर कर सकते हैं किसी भी वीडियो को। तो I hope आपको सारा कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। तो कोई दिक्कत रहता है तो Comment करना ना भूलिएगा। साथ ही हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कीजिए और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में कोई और वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए थोड़ा सा समय।